नवस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब जानुतत दोस्तों आज मैं आपके लिए एक अनूखा वश्यकरण लेकर आई हूँ जी हाँ, एक ऐसा वश्यकरण जिससे आप किसी को भी अपने वश्य में कल सकते हैं और ये वश्यकरण इतना सरल है कि इसे कोई भी कल सकता है महिला है, पुरुष है, व्रिद महिला है, व्रिद पुरुष है जिनके बेटे उनसे रूट गए हैं, जो उनसे बात नहीं कलना चाहते हैं वो भी अगर ये वश्यकरण करना चाहते हैं इतना सरण है कि वो इसे आसानी से कर सकते हैं और दोस्तों कोई वशीकरण ऐसा है जो आप कही जगा करवाकर ठक गए हैं पैसे दे देकर परिशान हो गए हैं तो आपको गुरुजी से संपर्ट करना चाहिए क्योंकि गुरुजी जो वशीकरण करते हैं वो सच्चे से होते हैं कि वो जो विधी है वो तपस्या करके हासल की गई विधी है जो आज विधी में आपके लिए लेकर आए हूँ ये भी एक तपस्या करके हासल की गई विधी है जब जो गुरुजी है वो तपस्या करते हैं उसके बाद उनको ये विधी हासल होती है इसलिए हमारी ज बताई गए जो विधी है वो बहुत प्रचंड विधी होती है जिसका कोई तोड़ नहीं होता तो आईए मैं बताती हूँ आपको कि आज कौन सी सरल विधी में आपके लिए लेकर आई हूँ जिसके प्रयोग से आप किसी को भी वश्मे कर सकते हैं और वो सरल विधी करने से पहले मैं आपको बता दूँ तो ये विधी जो आपको करनी है ये बुद्वार और गुरुवार के दिन करनी है और इसके लिए आपको जो सामगरी चाहिए वो बस इतनी है कि एक कागज और लाल पैन बस इसी सामगरी के मदद से आप किसी व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं और आई हैं मैं आपको बताती हूँ कि आखिर आपको करना क्या है आपको इस कागज पर उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं और मंत्र इस प्रकार है ओम असे कामख्या मंत्र श्री अक्षे मंत्र इस मंत्र का आपको पांच पार जाप करना है इस मंत्र का जाप जैसे ही आप पांच पार करेंगे और इस कागज को आपको अपने पास रखना है और इस व्यत्ति का ध्यान करना है जिसे वश्मे करना चाह 3 घंटे आप इस कागश को अपने पास तरखे और 3 घंटे बाद आप इस कागश को जाकर जला दीजिए जी हाँ, जैसे ही ये कागश जलेगा और राक में तबदील हो जाएगा जब इस कागश जो है वो पूरी तरह राक बन जाएगा वो वीति आपसे बात करने के लिए बेचान हो जाएगा वो चाहेगा कि कैसे भी आपसे कॉंटेक्ट करें आपसे बात करें अपना वक्त आपके साथ के अतीत करें तो अगर आप चाहते हैं कि ऐसा हो तो इस विधी को सही तरीके से कीजेगा और जो मंत्र है दोस्तों वो सबके राश्री और नाम के हिसाब से अलग-अलग होता है तो गुरू जी को कॉल करें और अपने राश्री और नाम के हिसाब का मंत्रा प्राप्त कर सकते हैं और इस मंत्र के मांध्यम से आप किसी व्यक्ति को अपने वश्च में कर सकते हैं